Start, open your English grammar book and open page number 56. तो बच्चा पेज नंबर 56 में हम कर रहे थे टेंसेस के बारे में। तो हमने इसमें कर लिया था the present, the past. आज हम करेंगे फ्यूचर के बारे में। तो इसमें हमने पास्ट की एक्सरसाइज बुक में ही की है, अब हम फ्यूचर के बारे में करेंगे, उसके बाद तीनों को हम अपनी नोटबुक में करेंगे। तो फ्यूचर यानी कि आने वाला कल, जो कल आने वाला होता है, जैसे कि टुमारो, जिसके बारे में हमको पता नहीं है, हम कहते हैं कल होगा, वो जाएंगे, वो खाएंगे, तो ये होता है future. We use will plus root form of a verb to state an action take will be take place something sometime in the future. Such sentences are said to be in the future tense. इसका नोट देखिए, क्या यूज़ होता है बच्चा, वी और यू के साथ ज़्यादातर किसका यूज़ होता है फ्यूचर टेंस में, सेल का use. Example, I shall never forget you, मैं तुमको कभी भूल नहीं पाऊँगा। But now will is more acceptable, लेकिन हम ज़्यादातर विल का यूज़ करते हैं। यहाँ पे जैसे कुछ सेंटेंसेस हैं, पिक्चर देखिए, उनमें हम पढ़ते हैं। सबसे पहला सेंटेंसेस है I will you call back in an hour, मैं तुमको दोबारा कॉल करूँगा। करूँगा हिंदी में होता है गा, गा आता है, एक घंटे बाद दोबारा कॉल करूँगा। They will come to my house tomorrow, वे कल मेरे घर में आएंगे। फिर है we will go for a picnic next week, अगले हम पिकनिक के लिए जाएंगे। You will be eight years old next month, तुम अगले महीने आठ साल की हो जाओगी। There will be a magic show at school today, आज स्कूल में एक मैजिक शो होगा। तो यानी कि होगा, जाएंगे, खाएंगे, ये सब होते हैं फ्यूचर टेंस में। अब यहाँ पे remember, we do use verb plus S we will, we do not use. हम बच्चा फ्यूचर टेंस में विल के साथ एस को ऐड नहीं करेंगे। जैसे हम प्रेजेंट में एस का यूज़ करते थे, यहाँ पे एस को ऐड नहीं करेंगे। जैसे I will play, right sentence है, I will play wrong sentences है। We also use will be in future tense, और फ्यूचर टेंस में will be का यूज़ भी होता है। यहाँ पे कुछ सेंटेंसेस हैं, इनको हम अपनी नोटबुक में करेंगे, लेकिन अभी मैं बुक में आपको समझा देती हूँ। जैसे कि I came home late yesterday था, तो केम से पहले क्या गया, I will, और केम के बदले वर्ब चेंज हो गई कम में, I will come home late yesterday. Second है he completes his work on time, तो he will complete, E S नहीं आएगा, कंप्लीट आएगा। फिर third, he showed me me the way to the station तो he will show, ED नहीं आएगा। Papa buys gift for me तो पापा will buy, S नहीं आएगा। Fifth, they book their tickets तो they will book, ED नहीं आएगा। तो फ्यूचर टेंस में ये चेंज होते हैं, इनको हम अपनी नोटबुक में करेंगे, वहाँ पे मैं आपको फिर से समझाऊंगी। आज आप इतना समझिए और आज इतना देखिए कि हमने फ्यूचर टेंस कहते हैं जो आने वाला कल होता है, यानी कि जिसके बारे में हमको पता नहीं है, यानी कि टुमारो जो कल आएगा। हिंदी में उसके सम, वाक्य बनते हैं, वो जाएगा, खाएगा, तो इस प्रकार से इसके वाक्य बनते हैं। तो आज हम इतने ही करेंगे, आप इतना देखेंगे। ओके।